तो चलिए यहाँ पर बात करेंगे एशिया टी टेन का ज़बरदस्त फाइनल मुकाबला खेला जाएगा। MYH और AAS की टीम जो है फाइनल मुकाबले पे पहुंच चुकी है। इस सीरीज का ये लास्ट और अंतिम मुकाबला खेला जाएगा जो कि धमाकेदार फाइनल के साथ ये खत्म होगा। तो इस फाइनल महामुकाबले में हम लोगों का ड्रीम टीम क्या होना चाहिए, किस बेसिस पे बनाए जो अधिक से अधिक हम लोग प्रॉफिट की ओर जा सके, तो सारा कुछ देखेंगे, तरह तरह का कॉम्बिनेशन देखेंगे, जीएल एवं एसएल दोनों पे बेहतर करने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों अगर यदि आप इस मुकाबले को खेलना चाहते हो तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना, क्योंकि वहां पर मिलेगा फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूं। इनके अलावे जीएल से रिलेटेड बहुत सारे अपडेट जो जीएल विन करने के लिए काफ़ी और बहुत सारे हमारे भाई कर भी रहे हैं। तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, तो मेरे भाई हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं जो हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे, उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो का डिस्क्रिप्शन लिंक या फिर कमेंट पे पिन किया गया होगा, उनकी सहायता से जुड़ोगे तो ये ओरिजिनल चैनल पे चले आओगे। यहाँ पर बिल्कुल फ्री टीम प्रोवाइड किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर AAS का यहाँ पर लास्ट मैच का स्कोर कार्ड देखा जाए तो सैयद अजीज यहाँ पर काफ़ी धीमी इनिंग खेला, अंत तक रहकर 29 रन ही बना पाए, सामने गेंदबाजी अच्छी रही। जुबैदी की बात किया 15 का योगदान दिया, इनके अलावा मोहम्मद आमिर अजीम सस्ते पे निपट गए। बाकी सारे के सारे प्लेयर फ्लॉप यहाँ पर साबित हुए। ज़्यादा बड़ा स्कोर तो खड़ा नहीं हो पाया, कुछ एक्स्ट्रा भी दिए सामने की टीम ने, उनके बल पे यहाँ पर 96 का स्कोर गया, लेकिन सामने की टीम उतना बेहतर नहीं कर पाया क्योंकि इन लोगों ने गेंदबाजी ज़बरदस्त किया। हम लोग कैप्टन वाइस जो सैयद अजीत, मोहम्मद आमिर अजीम दोनों ने ज़बरदस्त गेंदबाजी करते दो दो विकेटें ले गए। मोहसिन जमान विकेटें नहीं ले गए लेकिन ज़बरदस्त दबाव बनाया। आर्यन अमीन प्रेमजी ने एक ओवर में 16 रन दिए। ये सीरीज का पहली बार है जिन जब ये इनसे एक ही ओवर कराया गया। अक्सर टी टेन में यही होता है, जिस भी, भी गेंदबाज को पिटाई पड़ती है वो एक ओवर डालता है, क्योंकि गेंदबाजी ऑप्शन बहुत रहता है, आठ से नौ रहता है। रहीम खान मलिक दो ओवर अपने कोटे के डाले, एक विकेट ले गए। आमिर खान एक ही ओवर डालने के लिए आए, दो विकेटें ले गए, क्योंकि सामने की टीम यहाँ पर पूरी तरह से सरेंडर कर चुकी थी। तो दोस्तों यही बात की जाए MYH की टीम की, तो यहाँ पर सत्तावन रनों के अंदर ऑल आउट कर दिया था। नोरवीरा ने एक विकेट ले गए, बहुत ही घातक गेंदबाजी इन्होंने किया। एस एड्रूस की बात करें, इन्होंने अच्छी गेंदबाजी की, डेथ गेंदबाज के लिए ये जाने जाते हैं। एक ओवर में 11 रन देकर कोई विकेट नहीं। अहमद असबाई डेथ ओवर में इन्होंने गेंदबाजी जरूर किया। लास्ट ओवर आया, हमें लग रहा था इड्रूस को लास्ट ओवर दिया जाएगा, लेकिन असबाई को दिया गया। एक ओवर सॉरी दो ओवर यहाँ पर करीब डाल के यहाँ पर 3 विकेटें ले गए।
अब्दुल राशिद अपने टीम के कैप्टन एक ओवर में दस रन दिया, इनके गेंद पे केजी भी ड्रॉप हुआ था, ये याद रखना है। एस फिटरी यहाँ पर दो ओवर में ग्यारह रन देकर दो विकेटें, शुक्री रहीम ने यहाँ पर अंत पे आकर तीन विकेटें ले गए। तो अच्छा खासा गेंदबाजी किया, गेंदबाजी अटैक दोनों टीमों के पास बेहतर है। तो क्या बल्लेबाजी अटैक क्या होना चाहिए? तो नूरबीरा यहाँ पर एक रन मारकर आउट हो गए। ऐनुल हाफिज ने यहाँ पर तीन रन, अहमद फैज ने अच्छी इनिंग खेली जो ये जाने जाते हैं। उन्नीस पे चालीस, दो चौके तीन छक्के की मदद से। मोहम्मद शहादत रमली आए यहाँ पर सत्रह रन मारकर नाबाद रहे और दोनों इंटरनेशनल प्लेयर ने मिलकर विन कराकर चलता बना। तो दोस्तों अब कुछ नहीं देखेंगे, सीधा कॉम्बिनेशन पे बात करेंगे। लेकिन इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। फ्री में T shirt, discount, cash bonus कुछ भी हो, इनके अलावे कुछ जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा बारीकी से और बेहतर तरीका से समझना, यहाँ पर इस मुकाबले में एक्सपेरिमेंट तो नहीं होगा, लेकिन थोड़ा बहुत भी ढिलाई टीम नहीं करना चाहिए। अब इनके पास कौन कितने गेंदबाज है, एक दो तीन चार पाँच छः सात। तो दोस्तों ये सात गेंदबाजी का ऑप्शन है। देखो इनसे पहले वाले फर्स्ट क्वालिफायर में यहाँ पर किशन कुमार अनंतम ने दो बार डाला, अच्छी गेंदबाजी की। लास्ट अभी सेमीफाइनल में देखा जाए क्वालिफायर वाले में मोहसिन जमान ने दो बार डाला तो किशन नहीं डाला, ये डालता है तो ये नहीं डाला है। क्या दोनों डाल पाएगा या फिर दोनों में से कोई एक डालेगा या फिर दोनों गेंदबाजी इस बार नहीं करेगा, एक बड़ा सवाल होगा जो कि हार और विन का कारण रहेगा। सैयद अजीज दो ओवर डालेगा कन्फर्म है, रहीम खान भी दो ओवर डालेगा कन्फर्म है, अमीन प्रेम जी एक ही ओवर डाला लास्ट मैच में, लेकिन इनका भी दो ओवर मुझे कन्फर्म नजर आता है। इनके अलावा इनको पिटाई नहीं पड़ेगा पहला ओवर तो ये भी दो ओवर डाल जाएगा। मोहम्मद आमिर अजीम का सॉरी आमिर खान का एक ओवर तो कन्फर्म है, ये भी दो ओवर डालने की क्षमता रखता। अगर यदि ये लोग से दो ओवर डाल दिया जाए तो इन दोनों का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो एक यहाँ पर बड़ा रिस्क होने वाला है। फिलहाल के लिए मैं यहाँ पर मोहसिन जमान को पिक किया हूँ और किशन कुमार अनंतम को, तो इन दोनों को ड्रॉप करता हूँ। सामने की टीम की ओर चलता हूँ। सामने की टीम पे देखा जाए अब इनके कितने गेंदबाज हैं, यहाँ पर देख सकते हैं एक दो तीन चार पाँच, इनका भी पांच गेंदबाज यहाँ से हो गया, एक छठा गेंदबाज हो गया। वैसे सातवां गेंदबाज में इनको यूज भी किया जाता है। इनके अलावा नोरबीरा एक परफेक्ट गेंदबाज आठवां। तो दोस्तों इनके टीम में भी आठ बॉलिंग ऑप्शन है। चलो इनको बॉलिंग ऑप्शन से हटा दिया जाए तो भैया बल्लेबाजी तो बेहतर कर लेता है और वैसे गेंदबाजी के लिए आ जाएगा।
तो इतने सारे गेंदबाजी ऑप्शन इनके पास आठ, उनके पास सात, पंद्रह गेंदबाजी ऑप्शन भाई, और आपको पिक करना होगा ग्यारह प्लेयर, उसमें भी विकेट कीपर बल्लेबाज भी पिक करना होगा। तो दोनों कड़क टीम है, कड़क टीम है तभी तो ये दोनों फाइनल पहुंच पाया। तो मैं तो यही बोलूँगा लाइनअप के बाद जो कॉम्बिनेशन बनेगा तब मैं बताऊंगा स्मॉल लीग के लिए बेहतर या फिर ग्रांड लीग के लिए, तो फिर खेल लेना। फिलहाल के लिए आप ये टीम सेव करके रख लो, जो टीम मैं अभी यहाँ पर फिलहाल के लिए बना के रखा हूँ। लेकिन ये टीम हमारा फाइनल होगा नहीं, लाइनअप में चेंज होगा, हमारे टीम पे भी चेंज होगा, तो आपको बता दिया जाएगा। तो दोस्तों फिलहाल के लिए मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। आशा करता हूँ लक्ष्मी माँ बिसहरी माँ ओल भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट बेहतर जाए, सारे लोगों पे सरस्वती माँ की कृपा बनी रहे, आप भी अच्छा खासा प्रॉफिट करो, मैं भी करूँ, इसी उम्मीद के साथ मैं वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ।